Hello friends and welcome back to Chikis Biology, another video tutorial. In this video tutorial, today I am going to discuss about medical store versus biopharma slash pharma industry job. So, today we will talk about this video in detail. And with the Chikis Biology channel, there are many pharma and other biological students, they are connected. And friends, this video is going to be a crucial role for those students. Those who want to open their medical store or go to the pharma and biopharma industry, but they are confused that they want to do the job of biopharma and pharma industry, or they want to do their medical store. So friends, after watching this video, they will be able to get a proper solution here. So friends, you will be able to get me with this video, starting from the end. And if you have not subscribed to the channel, please do not subscribe to the channel. And this video will also provide all biological students right away, if you will see this video from starting from the end. ने ने तक देखते हैं. ये वीडियो सिर्फ फार्मेसी स्टूदेंट्स के लिए ही अच्छी नहीं है, ये वीडियो सभी बाइदाजिकल स्टूदेंट्स के लिए यहां पे, कुछ ना कुछ उन लोगों को मैसीज देगी. तो friends जो medical store होता है वो अपना एक खुद का सोफ होता है वो खुद की अपनी एक business होती है और friends अपना जो हम लोग काम करते हैं उसमें हम लोगों को किसी का restriction नहीं होता means कि हम लोग अपनी मर्जी के वहाँ पे मालिक खुद होते हैं कि हम लोग कितने बज़े सुबह को वहाँ प medicines बेशते हैं उन सभी medicines को बेचने के बार यह हम लोगों पर खुद महाँ पे depend करता है इसमें किसी other person का हम यह और हम लोगों को correct कोई roll नहीं होता और हम लोगों को किसी other person का extra burden भी महांग नहीं होता हम लोग का जो Carolyn decision making होता है हम लोगों का self नहीं होता है और हम लोग जो हैं वहाँ पे अपने decisions खुद ले सकते हैं और हम लोग जो हैं सुबह कितने बज़े जाते हैं, शाम को कितने बज़े महाँ से निकल जाते हैं, दो पैर में कितने घंटे का हम लोग लंच करते हैं, यह हम लोगों पे खुद महाँ पे सोरी depend करता है, means कि हम लोगों को कोई किसी परकार का वहाँ पर restriction नहीं होता कुछ लोग जो है जब कोई pharma या bio pharma industry की job करते हैं तो उन लोगों के सामने एक problem होती है कि वो जितने भी उनके relations में वहाँ पर लोग होते हैं या जितने भी उनके वहाँ पर family member होते हैं उन लोगों को वो time नहीं दे पाते यह सबसे बड़ी problem होती है क्योंकि friends जब आप लोग किसी pharma या bio pharma industry में job करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि आप लोगों का एक fixed time table होता है जब आप लोग अपना खुद का medical store करते हैं जहाँ पर कोई other medical store नहीं है और आप लोगों ने पने medical store के business को well established महाँ पर कर लिया है तो friends फिर आप लोग जहें एक bio pharma और pharma industry की job से ज़ादा महाँ पर पैसा कमा सकते हैं ये भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दे रहा हूँ और friends जो monthly earning होती है जो परड़े की आप लोगों की महाँ पर sale होगी या जो earning होगी वो बहुती अच्छी महाँ पर फिर हो जाती है और friends तीन तरह की medicines होती है ethical, एक generic और एक chief तो friends आप लोग अगर generic medicines भी महाँ पर अगर बेचते हैं तो भी आप लोग बहुत सारा पैसा जो है वहाँ पर एकटा कर लेते हैं क्योंकि इन सभी medicines पर जो है बहुती जादा एक तरह से margin होता है और friends से बहुत सारे medical stores पर जो है इन सभी medicines को बेचा जाता है तो friends ये बात हो गई अपने personal business की या अपने medical store की अब बात करता हूँ कि pharma और bio pharma industry में जब आप लोग जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है friends अगर आप लोग pharma और bio pharma industry की job करते हैं तो वहाँ पर आप लोगों का एक fix time table होता है आप लोगों का वहाँ पर जाने का एक time होता है वहाँ पर आप लोगों का एक lunch करने का fix time होता है और शाम को अपना टास्क पूरा करने के बाद या अपना वहाँ पे जोब का टाइम पूरा करने के बाद या अपना वर्क पूरा करने के बाद आप लोग जब शाम को निकलते हैं उसका भी आप लोगों का एक वहाँ पे टाइमिंग होता है और friends वहाँ पे बहुत सारे seniors का आप लोगों के ऊपर burden होता है और जो आप लोगों को task मिलता है वो भी आप लोगों को complete करना पड़ता है और कई बार आप लोगों को तराइट पढ़ जाती है आप लोगों के senior की तो आप लोगों को वो भी महाँ पे सुननी पड़ती है means कि आप लोगों के उपर एक extra burden होता है जब आप लोग pharma industry या भाय pharma industry की job करते हैं और इसमें कोई सक नहीं है कि वहाँ पे आप लोगों की salary अच्छी होती है बेशक आप लोगों की salary महाँ पे अच्छी होती है बट आप लोग जो है अपनी family को या अपने जो आप लोगों के relation में लोग होते हैं उनको time नहीं दे पाते हैं क्योंकि आप लोगों को उतनी छुटी वहाँ पे नहीं मिलती तो friends ये एक बहुती बड़ा difference है अगर आप लोग अपना medical store खोलते हैं या आप लोग जो है अपना pharma और bio pharma industry में job करते हैं तो friends अब एक बात ये है कि अगर आप लोग pharma industry या bio pharma industry में job करते हैं तो आप लोग as a professional आप लोग वहाँ पर work करते हैं as a professional आप लोग अपनी life जीते हैं बट अगर आप लोग अपना medical store खोलते हैं तो friends वहाँ पे आप लोगों की जो life होती है वो अतनी professional नहीं होती चुकि friends वहाँ पे आप लोग जो है एक general life आप लोग महाँ पे फिर आप लोग जीते हैं और friends पीर आप लोग फिर पर एक अन-professional की तरह आप लोगों को work महाँ पे करना पड़ता है तो friends ये भी एक major difference होता है और बहुत सारे students, बहुत सारे candidates की ये problem होती है और friends अगर आप लोग fresher candidate हैं तो fresher candidate अगर आप लोग हैं और bio pharma और pharma industry में जहां चाहते हैं और सोच रहे हैं कि आप लोगों को बहुत अच्छी salary एक दम महाँ पे मिल जाएगी और friends जो workload होता है वो एक industry में जो pharmacist work करता है या कोई biology student वहाँ पे work करता है उसके उपर बहुती जादा workload वहाँ पे रहता है और उसकी बहुत सारी restrictions वहाँ पे होती हैं उसको वहाँ पे dart खाने के बाद भी work करना पड़ता है और friends आप लोग जो हैं ऐसे वहाँ पे time pass नहीं कर सकते आप लोग जो हैं वहाँ जो आप लोगों को task दिया जाएगा वो आप लोगों को पूरा करना पड़ेगा और friends जब आप लोग अपना medical store खोलते हैं वहाँ पे आप लोगों की जितनी cell होती है या आप लोगों के साथ में कितने लोगों महाँ पे जुड़े हैं कितने डॉक्टर्स के साथ में आप लोगों के महाँ पे connection हैं यह बहुत ही जादा matter करता है बहुत सारे medical store जो फार्मसिस्ट कोलते हैं उन लोगों की salary बहुत अच्छी अच्छी उन लोगों की जो परडे की जो sale होती है बहुत ही अच्छी होती है और फ्रेंड्स वो लोग भी उस एक फार्मा इंडस्ट्री या फार्मा इंडस्ट्री में काम करने वाले employees से जादा है उस एक फार्मसिस्ट से जादा महाँ पे earn कर लेते हैं वो लोग भी बहुत पैसा वहाँ पे कमा लेते हैं तो यह कुछ यहाँ पे पॉइंट्स थे जो मैंने आप लोगों की साथ में डिस्कस कि इस वीडियो से लिए अगर आप लोगों का कोई question है कोई query है आप लोगों के mind में कोई doubt है तो आप लोग उसको वीडियो के नीचे comment box में टाइप कर सकते हैं और आप लोग मेरे साथ में जूड सकते हैं चिकीज पाइलोजी के इंस्टागराम एकाउंट के साथ चिकीज पाइलोजी के facebook page के साथ और आप लोग मुझे follow कर सकते हैं इंडिया के नंबर वन ओनलाइन लाइनिंग प्लाइटपॉम पर जिसका नाम है अनकैडमी वहाँ पर लोग अपने questions अपनी queries अपने doubts अपने thoughts मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जूरूर कर लिए चुकि नेक्स्ट वीडियो जो मैं आप लोगों के लिए चिकीज बाइलोजी चैनल पे लेका हूंगा आप लोगों को महां पे जो एन अकैडमी का आउंट है उसकी भी आप लोगों को लिंक महां पे मिल जाएंगी और मैं हमेशा ही आप लोगों को रिप्लाई करता हूं और आगे भी आप लोगों को रिप्लाई करूँगा आप लोगों के सभी questions पे So thank you friends, thank you for watching again, thank you friends